A very good evening to all of you. आप सभी का वेलकम है Yet Your English Tutor पे। मेरा नाम है अमन बहल, पेशे से गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ और इन क्लासेस के ज़रिए मैं आपको सिखाता हूँ इंग्लिश का सेक्शन आपके एग्ज़ाम का आप कैसे ढंग से हैंडल कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर लेना। आज सुबह का फर्स्ट आर्टिकल हम पढ़ने वाले हैं, टैकलिंग the Maoist इसका टाइटल है। ये आर्टिकल लिखा हुआ है माओइस्ट मूवमेंट पे, नक्सलवाद की मूवमेंट पे हिंदुस्तान में, और इसका क्या फ्यूचर है। उसी खास अंदाज में पढ़ेंगे जैसे टॉपर्स पढ़ते हैं। हर सेंटेंस को ट्रांसलेट करूंगा, फिर उसकी ग्रामर वोकैब को अलग से आपको फोकस दे करके जो है बताऊंगा। सारी ग्रामर, सारी वोकैबुलरी इस आर्टिकल की you will apply on this quiz. पांच क्वेश्चन आपके सामने क्लोज टेस्ट के, है ना। पहले सीखो और फिर पांच में से पांच मार्क्स लो। इस तरह से आपका ये वर्कशॉप बन जाएगा। चलिए शुरू करें, आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहा टैकलिंग the Maoist. देखिए माओइस्ट का मतलब है नक्सलवादी, आप जानते हैं। टैकल करना मतलब दो दो हाथ करना, किसी से निपटना। कह रहा निपटना है हमें नक्सलवादियों से, मायूस लोगों से, समझ गए। टैकल वर्ब को ध्यान से देखना, ये सारे इसके सिनोनिम है। मैं आपको यहाँ पे दस बीस सेकंड दूंगा, कोशिश करके मुझे बताओ इन सिनोनिम्स में आपको कहाँ दिक्कत लग रही है। चलो सबको आना चाहिए, बहुत आसान है ये, है ना। कॉमन क्वेश्चन है इंग्लिश के। टैकल को डील विद बोल दो, कोप अप विद बोल दो, कंटेंट विद बोल दो, ग्रैपल विद बोल दो, टैकल विद बोल दो या पुट विद कर दो। याद करना ये सब विद के चक्कर में टैकल के बाद में विद मत लगाना। टैकल जो है वर्ब अपने बाद कोई प्रपोजिशन नहीं लेती, इसका मतलब है निपटना, है ना, लेकिन इनकी तरह अपने बाद में विद नहीं लेती। टैकल के बाद में सीधे जिससे निपटा जा रहा है उसको आप लिखे बिना विद के। दूसरा, कोप अप विद नहीं होता, कोप विद होता है। ये भी एक क्लासिक एरर है इंग्लिश में, बहुत लोग करते हैं, कोप अप लिख के आते हैं, अप अप नहीं लगता है कोप के साथ, है कोप विद। और तीसरा सही जो है वर्ब है पुट अप विद, ठीक है ना। टैकल का सिनोनिम है पुट अप विद, तो यहां से अप निकाला और यहां पे लगा दिया। तो अब ये करेक्ट है सभी के सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं, टाइटल पैराग्राफ से देखेंगे क्या कहना चाह रहा है। कह रहा the insurgency has weakened but its potency in select areas has not reduced. कह रहा जो इंसर्जेंसी है, जो ये रिवोल्यूशन है, जो ये रिवोल्ट है, जो ये विद्रोह है, कह रहा ये वीक हो गया है, माओइस्ट की जो मूवमेंट है वो कमजोर हो गई है। कह रहा है लेकिन बट इसकी जो पोटेंसी है ना, जो एफिशिएंसी है, इसकी जो ताकत है, डोमिनेंस है, कुछ खास एरियाज में, सिलेक्ट एरियाज में वो रिड्यूस नहीं हुई है, वो अभी भी कम नहीं हुई है। तो ओवरऑल आप देखो तो भारत से माओइस्ट जो है नक्सलवादी वो ख़त्म होते जा रहे हैं, लेकिन जहाँ पे ये बने हैं वहाँ आज भी बने हैं, उन एरियाज में इनकी पोटेंसी आज भी उतनी ही उतनी है। समझ गए सेंटेंस को। सब्जेक्ट कौन है? इंसर्जेंसी, वर्ब है इसकी has weakened, singular subject singular verb है ना, हैज के साथ। और दूसरा सब्जेक्ट है बट कंजंक्शन के बाद पोटेंसी, और इसकी वर्ब है हैज नॉट रिड्यूस्ड, ठीक है। पोटेंसी का मतलब होता है किसी चीज़ कितनी असरदार होती है, कौन सी चीज़ है ना, एफिकेसी बोल दो, एफिशिएंसी बोल दो।
सब्जेक्ट और वर्ब आपको इसी तरीके से ग्रीन और पिंक कलर में मिलेंगे पूरे आर्टिकल के। आपको पकड़ते हुए चलना है ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छे से डेवलप हो। अब कुछ वर्ड्स देख लेते हैं हमने फटाफट से। पहली चीज़ तो इंसर्जेंसी, इसको बोलते हैं विद्रोह, इंसरेक्शन बोल दो, रिबेलियन बोल दो, म्यूटनी बोल दो, रिवोल्ट बोल दो, समझ गए ना। सरकार के खिलाफ हथियार उठाना जनरली कहलाता है इंसर्जेंसी, जैसा नक्सलवादी करके बैठे हैं। अच्छा, दूसरी चीज़, सिलेक्ट और सिलेक्टेड दो एडजेक्टिव्स हैं और इनके बीच में होता है डिफरेंस, आपको सीखना होगा। सिलेक्ट का मतलब होता है खास, स्पेशल, और सिलेक्टेड का मतलब होता है खास तौर पे चुना गया, जिसको सिलेक्ट किया गया हो, जिसको प्रिफर किया गया हो, समझ गए ना। जैसे आप किसी टीम में सिलेक्ट हो गए हो, अच्छा अपना जो है परफॉर्मेंस दे करके, तो आप सिलेक्टेड प्लेयर हो उस टीम के, और अगर आप खास हो तो आप एक सिलेक्ट प्लेयर हो, है ना, आप एक खास प्लेयर हो, सिलेक्ट प्लेयर हो। मैं आपको यूज करके दिखाता हूँ क्वेश्चन Exam में कैसे बनते हैं। The rich live in select या selected areas of the city. जो रिच लोग हैं, द रिच, द प्लस में एडजेक्टिव मतलब कॉमन प्लूरल नाउन। सभी के सभी रिच लोग जो हैं इस शहर के, वो लिव करते हैं, रहते हैं खास एरियाज में, सिलेक्ट एरियाज में या सिलेक्टेड एरियाज में इस सिटी के। अब देखो, कोई चोजन एरिया में या प्रिफर्ड एरिया में नहीं रहते वो, वो कुछ खास एरियाज में रहते हैं, है ना। तो खास के लिए मैं यहाँ पे क्या यूज़ करूँगा, सिलेक्ट को। तो यहाँ पे सिलेक्टेड को निकाल दो, सिलेक्टेड को निकाल दो और सिलेक्ट लिख दो, है ना। They live in select areas of the city, चुने हुए एरियाज में नहीं रहते वो, है ना, सिलेक्ट एरियाज में रहते हैं, खास एरियाज में। और यहाँ देखो, द सिलेक्ट या selected players will represent the nation, जो चुने हुए प्लेयर्स हैं वो देश को रिप्रेजेंट करेंगे, भारत को प्रतिनिधित्व देंगे। अब यहाँ पे चुने हुए प्लेयर्स की बात हो रही है, जिन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, खास प्लेयर्स की बात नहीं हो रही है। Selected players will represent the nation. तो इस तरह से इन दोनों के बीच का आपको डिफरेंस देखना है। चलिए आगे बढ़ेंगे। मैं वोकेबलरी आपको बता देता हूँ पूरे आर्टिकल की, एक साथ देख लोगे तो आर्टिकल पढ़ने में आपको आसानी होगी। आ, उससे पहले ऐड करना चाहूँगा,
आप कोई भी Exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, मॉक टेस्ट आपके Exam प्रिपरेशन का जरूरी हिस्सा है। पहले आप अपने आप को तैयार करोगे और फिर मॉक टेस्ट दे करके अपने आप को टेस्ट करोगे। और मॉक टेस्ट की दुनिया में टेस्टबुक भारत का लीडिंग ब्रांड है। आपको यहाँ पे हर Exam के मॉक टेस्ट मिलेंगे, ढेरों की संख्या में, हज़ारों की तादाद में। SSC, CGL, CHSL, bank, PO, clerical, हर Exam के मॉक टेस्ट आपको यहाँ पे एक सिंगल पैकेज में अवेलेबल है। अब ये सारे के सारे छब्बीस हज़ार मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं एक सिंगल पैकेज में, टू डबल नाइन में एक साल की वैलिडिटी के साथ, फोर डबल नाइन में तीन साल की वैलिडिटी के साथ। लेकिन याद रखें, Coupon Code को यूज़ करें वाई टी टेन, जैसे ही लगाओगे दो सौ निन्यानवे वाला दो सौ सत्तर में, चार सौ निन्यानवे वाला चार सौ पचास में आपको मिल जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और, टेस्टबुक पासिस के प्राइस बढ़ने वाले हैं फर्स्ट अक्टूबर से। अपने पास अभी तीन दिन है। ये जो टू डबल नाइन वाला है ये थ्री डबल नाइन का हो जाएगा, लेकिन इन तीन दिनों में प्राइसेस के बढ़ने से पहले आप इसको बाय कर सकते हैं। दो सौ सत्तर में आपको मिल रहा है कोड लगा करके, है ना, फायदा उठाना प्राइसेस के बढ़ने से पहले।
ये अपनी वोकेबलरी शीट है, टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है। पिछले सारे पुराने वर्ड्स इस शीट में मिलेंगे और नए वर्ड्स को मैं रोज़ ऐड कर देता हूँ, ठीक है। आज अपने पास कई पुराने वर्ड्स हैं, जैसे कि कंसंट्रेट, हिंटरलैंड, डाइवर्जेंस, टसल, ये सब आप देख चुके हो।
और नए वर्ड्स हैं अपने पास कंटेंट विद और पैराडाइम। ये एलिनेट भी पुराना ही वर्ड है, तो पहले पुराने वर्ड्स को रिपीट कर लें फटाफट से उनको। कंसंट्रेट करने का मतलब होता है किसी चीज़ को फोकस करना, इकट्ठा करना, है ना। अगर आप फोकस कर रहे हो इस लेक्चर पे तो आप भी आप कंसंट्रेट कर रहे हो, और अगर आप किसी चीज़ को इकट्ठा कर रहे हो, गैदर कर रहे हो, यूनाइट कर रहे हो, तब भी आप कंसंट्रेट कर रहे हो। The, the company is planning to concentrate its several branches into one subsidiary office. Company plan कर रही है कि वो कंसंट्रेट करे, इकट्ठा करे, यूनाइट करे इसकी कई सारी ब्रांचेस को एक सब्सिडरी ऑफिस के अंदर, समझ गए ना, इकट्ठा करना। अब कंसंट्रेट का एक सिनोनिम है कंसोलिडेट। कंसोलिडेट ये इस आर्टिकल में आज आप देखोगे, इसका मतलब होगा चीज़ों को इकट्ठा करना या गैदर करना या यूनाइट करना, ठीक है। अगला वर्ड है अपना हिंटरलैंड। हिंटरलैंड का मतलब होता है गांव के अंदर वो वाले देश, वो वाले प्रदेश मतलब रीजन्स जो बहुत रिमोट है, जो बहुत दूर है, जहाँ तक सड़कें भी नहीं है, जहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा आपको, ऐसे एरिया जहाँ पे ना खाने की व्यवस्था ना रहने की व्यवस्था है, बस झुग्गी झोंपड़ी बना करके कुछ लोग रहते हैं, कहलाती है हिंटरलैंड्स। बिजली का कनेक्शन नहीं है, पानी का कनेक्शन नहीं है, समझ गए ना। A remote and under developed area. अब हिंटरलैंड का एक सिनोनिम होता है रिमोट एरिया, ये रिमोट इसके मीनिंग का ही पार्ट है, है ना। तो रिमोट वर्ड को आज आप इस आर्टिकल में देखोगे। इनको फार फ्लंग एरियाज भी बोलते हैं, विल्डरनेस भी बोलते हैं, बैकवुड्स भी बोलते हैं। चलिए अगला वर्ड है डाइवर्जेंस। डाइवर्जेंस का मतलब होता है डिसएग्रीमेंट। कन्वर्ज मतलब एक जगह आकर के मिलना, कन मतलब साथ में, वर्ज मतलब मिलना। डाइवर्ज मतलब एक पॉइंट से दो अलग अलग रास्ते पकड़ लेना, डाइवर्ज कर लेना, मिलना नहीं बल्कि एक दूसरे से अलग होना। डाइवर्जेंस का मतलब होता है डिसएग्रीमेंट। आप बोलते हो ऐसा होना चाहिए, मैं बोलता हूँ ऐसा होना चाहिए। This is the divergence between our points of views, समझ गए। डाइवर्जेंस मतलब डिफरेंस या डिसकॉन्टेंट, है ना, डिसएग्रीमेंट। अब इनका एक सिनोनिम है discontent. The divergence between the incomes of the rich and poor seems to be increasing. जो डाइवर्जेंस है, जो डिफरेंस है इनकम्स का अमीर और गरीब लोगों के बीच का, वो दिखाई देता है इंक्रीज होता हुआ, बढ़ता हुआ, समझ गए। तो ये डिसकॉन्टेंट इसका सिनोनिम है, वो आज आप आज जो आर्टिकल में देखोगे। टसल का मतलब होता है खींचतान, बहुत बार आप देख चुके हो। स्कर्मिश बोल दो, टसल बोल दो, टग ऑफ वॉर बोल दो, स्कफल बोल दो। A legal tussle has been going on between Tata and Mistry. एक जो है कानूनी टसल जो है खींचतान चल रही है टाटा और मिस्त्री की फैमिलीज के बीच, समझ गए। तो इसका सिनोनिम है स्कर्मिश, टसल का, वो आज आप इस आर्टिकल में देखोगे। एक वर्ड और है पुराना, एलियनेट, किसी को एलियन बना देना, किसी को पराया बना देना। To make someone your opponent, किसी को अपना दुश्मन बना लेना, ठीक है। मैं आपका दोस्त हूँ, लेकिन अचानक से कुछ आपने ऐसा कह दिया कि मैं आपसे दूर हो गया, तो आपने मुझे एलिनेट कर दिया है, अपने दोस्त को पराया बना दिया है। Disagreements can alienate teenagers from their families. जो डिसएग्रीमेंट्स होते हैं वो पराया बना सकते हैं टीनेजर्स को, अलग कर सकते हैं उनके परिवारों से। छोटी सी बात पे छोटे छोटे बच्चे जो हैं अपने माँ बाप को अपना दुश्मन मान बैठते हैं। चलिए, स्ट्रेंज, डिसअफेक्ट और इसका एंटोनिम है स्पाउस और नाउन फॉर्म होती है एलिनेशन।
वर्ब है एलिनेट, नाउन फॉर्म है एलिनेशन। इस आर्टिकल में आप एलिनेशन नाम के वर्ड को देखोगे। ये डील विद, कंटेंट विद, ये आप अच्छे से जान ही गए हो, है ना, किसी का सामना करना, ये आज आप फिर से देखने वाले हो। एक नया वर्ड है पैराडाइम। पैराडाइम का मतलब होता है perfect example of something. Hindi बोलते हैं मिसाल, समझ गए ना, मिसाल। India is a paradigm of a stable democracy. India एक स्टेबल डेमोक्रेसी की मिसाल है। दुनिया की लार्जेस्ट जो डेमोक्रेसी है, डेढ़ बिलियन लोग जो है अपनी कंट्री में रहते हैं और एक डेमोक्रेसी को फॉलो करते हैं। तो इंडिया इज ए पैराडाइम। तो पैराडाइम को, मिसाल को आप एपिटमी बोलते हो, पैरागन बोलते हो, प्रोटोटाइप बोलते हो, किसी चीज़ का परफेक्ट एग्जाम्पल कहलाता है पैराडाइम। चलिए सारे वर्ड्स एक बार रिवीजन, रिवीजन आपका हो गया, लेकिन आपको इनको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा ना, वीक में एक बार इनको आप रिवाइज कर लिया करो, बड़े अच्छे से आपके दिमाग में बैठ जाएंगे। इसीलिए मैं सेंटेंस बना बना के देता हूँ आपको, ताकि आप रिलेट कर पाओ। एक समरी मैं आपको दे देता हूँ किस बारे में लिखा हुआ है, है ना, आपको पता लगे। देखिए माओइस्ट आप जानते हैं, नक्सलवादी, कुछ ऐसे लोग इंडिया में जो हथियार उठा के बैठे हैं, जंगलों में रहते हैं और कहते हैं भारत सरकार से कि हम आपके दुश्मन हैं, हम कम्युनिस्ट हैं, हम चाइना को सपोर्ट करने वाले हैं, है ना, चाइनीज़ जो कम्युनिज्म है उसके साथ है, ना कि इंडिया की डेमोक्रेसी के साथ। अब ये लोग जो है ना बहुत कम बचे इंडिया में पिछले दस सालों में, जब से सरकार इनके लिए सख्त हुई है। हमारा आर्टिकल बता रहा है कि कैसे इनकी मूवमेंट खत्म होती जा रही है नक्सलवादियों की भारत देश में। लेकिन चिंता की बात यह है कि कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में आज भी ये बड़े मजबूत हैं, भले ही ख़त्म हो रही है बाकी जगहों से, लेकिन जहाँ पे ये मजबूत थे आज भी वहीं पे उतना तो मजबूत है ही। हमारा आर्टिकल ये कह रहा है कि इनको अगर खदेड़ना है ना, तो अब उन डिस्ट्रिक्ट के लोगों को आपको एम्पावर करना पड़ेगा, उनको डेमोक्रेसी का पार्ट बनाना पड़ेगा एक्टिवली, है ना, शिक्षित करो, रोजगार दो, बस यही तरीका है बाकी बचे हुए डिस्ट्रिक्ट से नक्सलवादियों को उखाड़ फेंकने का। भारत सरकार को नसीहत दे रहा है कि आप जो है संतोष ना करें, बाकी बचे हुए डिस्ट्रिक्ट से भी इनको उखाड़ना है, लोगों को समझाएं, बुझाएं, प्यार दें, इज्जत दें, सम्मान दें, रोजगार दें, अपने आप ये खत्म हो जाएगा। समझ गए? आज की टोन है सजेस्टिंग, सजेस्ट कर रहा है क्या होने वाला है, क्या किया जा सकता है। चलिए आर्टिकल को शुरू कर लेते हैं। एक क्वेश्चन दूंगा आपको डिस्क्रिप्टिव का वीडियो के लास्ट में। और हाँ, अपनी ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो कर लेना, योर इंग्लिश ट्यूटर रोज़ बताता हूँ मैं। आप लोग फिर भी मुझसे पूछते हो मैसेज करके कि सर ऐप कहाँ है, तो प्ले स्टोर पे रखिए, गूगल में जाओ, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगी। ऐप के अंदर quality courses again affordable prices पे। प्राइसेस इस तरह से रख रहा हूँ कि ऐप का खर्चा ही निकल रहा है, है ना। सच बताऊंगा आपको, किसी दिन देखोगे तो आपको पता लगेगा सारा पैसा आधे से ज़्यादा टैक्स में चला जाता है और ऐप के खर्चे में जा रहा है। पर ठीक है, कोर्सेज अच्छे चल रहे हैं, फ़ायदा उठा सकते हो इनका। जैसे इंग्लिश लिखनी सिखा रहा हूँ मैं, कहीं नहीं मिलेगा हिंदुस्तान में एक भी कोर्स आपको जो हिंदी मीडियम वाले को बेसिक से इंग्लिश जो है लिखना सिखाए एडवांस लेवल तक। कोर्स अभी चल रहा है, इस पर कोड भी लगा सकते हो आप। अ, कोड है लर्न टू राइट। जैसे ही लगाओगे छः सौ निन्यानवे का कोर्स आपको चार सौ निन्यानवे मिल जाएगा। एक दिन के लिए कोड अभी और वैलिड है, ठीक है। इसके अलावा एसएससी बैंक्स के आपको जो कोर्सेज मिलेंगे प्रीलिम्स के और मेंस के, पास्ट ईयर के क्वेश्चंस मैं करवा रहा हूँ, पचास पचास सौ सौ रुपये में सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। हर वीडियो ऐप के ऊपर जो पड़ी है ना, उसको आप दो मिनट तक फ्री ऑफ कॉस्ट चला के देख सकते हो, ताकि आपको पता लगे क्या उनमें, उन वीडियोज़ में सिखाया गया है।
कोई क्वेरी होती है ऐप रिलेटेड तो इस नंबर पे व्हाट्सअप करें, आपको उसका रिप्लाई मिल जाएगा। व्हाट्सअप ही करना, फ़ोन मत करना, अभी मेरे पास स्टाफ ज़्यादा है नहीं। शुरू कर रहा हूँ मैं। कह रहा है in a meeting with state leaders and representatives, Home Minister Amit Shah noted that the geographical influence of the Maoist has reduced from 96 districts in 10 states in 2010 to 41 now. पहले बता रहा है हुआ क्या है। कह रहा है एक मीटिंग में, इन अ मीटिंग, और किसके साथ? स्टेट के लीडर्स के साथ, राज्य के नेताओं के साथ और रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ, उनके प्रतिनिधियों और नुमाइंदों के साथ। कह रहा है ऐसी एक मीटिंग के अंदर अब हुआ क्या, हमारे जो होम मिनिस्टर साहब है ना, इन्होंने नोट किया, इस चीज़ पे गौर किया, सबके सामने रखा, ऑब्जर्व किया। क्या नोट किया भाई कि जो ज्योग्राफिकल इन्फ्लुएंस है ना, जो भौगोलिक प्रभाव है, डोमिनेंस है ज्योग्राफी के हिसाब से, और किनका, इन नक्सलवादी हथियारों का। कह रहा है ये इन्फ्लुएंस जो है रिड्यूस हो गया है, कम हो चुका है, और कहाँ से कहाँ तक, पहले था छियानवे डिस्ट्रिक्ट 2010 में 10 स्टेट्स के अंदर, और अब आ गया है इकतालीस डिस्ट्रिक्ट तक 2021 में। समझ गए सेंटेंस को? तो मीटिंग में अमित शाह होम मिनिस्टर ने ये नोट किया कि इन्फ्लुएंस कम होता जा रहा है, छियानवे से इकतालीस डिस्ट्रिक्ट पे ये ज्योग्राफी के हिसाब से सिमट करके रह गए हैं। अब इस सेंटेंस को ध्यान से देखो, अमित शाह की वर्ब है नोटेड, इन्फ्लुएंस की वर्ब है हैज रिड्यूस्ड, ज्योग्राफिकल मतलब related to geography, related to भूगोल, भूगोल जानते हो ना। अमित शाह के आगे होम मिनिस्टर लगा हुआ है, लेकिन फिर भी द नहीं लगाया गया, क्योंकि जब भी आपको कोई डेजिग्नेशन दिख जाए, home minister, prime minister, chief minister, president, manager, trustee, कुछ भी है ना, और उसके आगे नाम दिख जाए, तब आप डेजिग्नेशन के पहले का द निकाल देते हैं। मान लो यहाँ पे अमित शाह ना लिखा होता तो मैं लिखता द होम मिनिस्टर, समझ गए। अब नाम आ गया ना अमित शाह, तो द को निकाल दिया और सीधे लिख दिया होम मिनिस्टर अमित शाह। चलिए आगे बढ़े, सिंपल सेंटेंस है। अ, हम्म, कह रहा है the contraction is not surprising, कह रहा है ये जो सिकुड़न है सरप्राइजिंग नहीं है। माओइस्ट मूवमेंट में जो रिडक्शन हुआ है, जो डिक्रीज हुआ है, जो सिकुड़ा है, ये, ये अपने आप में बिल्कुल भी हैरत अंगेज वाली बात नहीं है। अब क्यों नहीं है आगे बताएगा। कॉन्ट्रैक्शन की वर्ब है इज, कॉन्ट्रैक्शन का मतलब होता है चीज़ों में डिक्रीज आना, रिडक्शन होना, है ना, चीज़ों का कम होना। कह रहा है the struggle has found few takers beyond select pockets untouched by development और linkages with the welfare state. अब बता रहा है रीजन, कह रहा है far from consolidating its presence, a prospect that seemed possible following the merger of two major Naxalite groups into the proscribed Communist Party of India Maoist, the organization is limited to the remote and densely forested terrains of central and east central India. Sentence लंबा है लेकिन बड़ा आसान है। अब पढ़ने का तरीका समझो इसको। दो बार डैश दिख जाए, एक ये रहा और एक ये रहा, तो आपको सीधा से एक काम करना है, इसको अलग कर दो, बाकी का सेंटेंस पढ़ डालो। फिर जब इसको अलग करोगे, बाकी का सेंटेंस पढ़ने के बाद इसको अलग से पढ़ के उसमें जोड़ दो, आपका सेंटेंस तैयार। अब देखो कैसे।
कह रहे जो आर्म स्ट्रगल है, ये जो हथियार लेकर के हाथ में जो विद्रोह है, आर्म्ड मतलब हथियारों के साथ, कह रहे जो विद्रोह है ना हथियारों वाला, इसने फाउंड किया है ना के बराबर टेकर्स को। फ्यू का मतलब है ना के बराबर, टेकर्स का मतलब है सपोर्टर्स। इस स्ट्रगल के सपोर्टर ना के बराबर रहे हैं और किसके पार, बियॉन्ड किसके पार, कुछ खास सिलेक्ट पॉकेट्स के, कुछ खास सिलेक्ट एरियाज के, छोटे मोटे एरियाज के। कह रहे जो आज भी अनटच्ड हैं, जो आज भी अनछुए हैं, एक तो विकास के द्वारा और दूसरा रिश्तों के द्वारा, लिंकेजेस के द्वारा, जो है वेलफेयर स्टेट के, एक कल्याणकारी सरकार के। तो आर्म्ड स्ट्रगल को ज़्यादा लोग सपोर्ट आजकल नक्सलवादियों को नहीं करते हैं, छोड़ करके उन खास एरियाज़ को, पॉकेट्स को, जहां पे लोग आज भी डेवलपमेंट को देख नहीं पाए हैं या सरकार से उनका कोई नाता नहीं है, कोई स्कीम, कोई सब्सिडी उनको आज भी नहीं मिली है। समझ गए? ये है रीजन इसके कॉन्ट्रैक्शन का। अब बता रहा है आगे, कह रहा है और बहुत दूर है, फार फ्रॉम होकर के कंसोलिडेट करने की, इसकी प्रेजेंस को इकट्ठा करने की, गैदर करने की, यूनाइट करने की इसकी मौजूदगी को, कह रहे इससे बहुत दूर। अब बीच का मैं छोड़ रहा हूँ सारा। कह रहे ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ना, ये लिमिटेड है, आज भी सीमित है, और कहाँ पे, उन रिमोट और डेंसली फॉरेस्टेड टेरेन्स तक, उन दूर दराज के और घने जंगलों वाले भूभागों तक, है ना, टेरेन्स तक, रीजन्स तक, जो है सेंट्रल और ईस्ट सेंट्रल इंडिया के। तो अपनी प्रेजेंस को कंसोलिडेट नहीं किया इन्होंने, आज भी अपने Maoist ग्रुप जो है उनको यूनाइट करने के बाद में अपने आप को मजबूत नहीं बनाया इन्होंने, बस आज भी जंगलों में रहते हैं और वहीं तक लिमिटेड हैं ईस्ट और सेंट्रल ईस्टर्न इंडिया के। समझ गए सेंटेंस को? अब ये बीच वाला देख लो, प्रेजेंस को कंसोलिडेट कैसे करना था। कह रहा अ प्रोस्पेक्ट, ये एक ऐसा प्रोस्पेक्ट है, ये एक ऐसी संभावना है, एक ऐसा लाइकलीहुड है जो दिखाई देता था पॉसिबल, जो देखने में लगता था बड़ा ही मुमकिन है। और कब भाई? बाद में, फॉलोइंग, बाद में मर्जर के दो बड़ी नक्सलाइट ग्रुप्स के, और मर्जर किस में हुआ? एक proscribed communist party of Maoist में, सीपीआई एम में। प्रोस्क्राइब का मतलब होता है बैंड, जिस पे सरकार ने बैन लगाया हुआ है। तो कह रहे इतनी दो दो बड़ी बड़ी जो पार्टियां हैं नक्सलियों की, वो मिली और एक सीपीआईएम बनी, बावजूद उसके आज भी इनकी प्रेजेंस जो है कंसोलिडेट नहीं हुई है, आज भी छितरे हुए रहते हैं, गाँवों में जंगलों में छुपे हुए रहते हैं। समझ गए सेंटेंस लंबा है लेकिन पीस बाय पीस हमने इसको पढ़ दिया। अब मैं एक बार फटाफट पूरा एक साथ ले रहा हूँ, फिर अपने इसकी स्ट्रक्चर को देख लेंगे। आर्म स्ट्रगल को आज भी टेकर्स बहुत कम है, इसको सपोर्ट करने वालों को आज भी बहुत लोग कम है, खास करके उन एरियाज़ को छोड़ के जो आज भी डेवलपमेंट से अनटच्ड हैं या फिर उन रिश्तों से अनछुए हैं जो एक वेलफेयर स्टेट के हैं, एक कल्याणकारी सरकार के हैं। और कह रहे हैं अपनी कंसोलिडेट करने से प्रेजेंस को उससे बहुत दूर, उससे तो बहुत अलग। ये वो काम था, वो प्रोस्पेक्ट था जो दिखता था बड़ा पॉसिबल कि कंसोलिडेट कर लेंगे अपनी प्रेजेंस को। जब मर्जर हुआ दो मेजर नक्सलाइट ग्रुप का, एक बैंड सीपीआईएम में, एक ऐसी पार्टी में जिसको सरकार ने बैन किया हुआ है, प्रोस्क्राइब्ड है, कह रहे इससे बहुत दूर। ये ऑर्गेनाइजेशन आज भी सीमित है बियावान में, जंगलों में, रिमोट एरियाज में जो डेंसली फॉरेस्टेड हैं, जिनमें बहुत जंगल लगे हुए हैं, ऐसे टेरेन्स में ईस्ट और सेंट्रल जो है ईस्टर्न इंडिया में। अब सेंटेंस की स्ट्रक्चर देख लो। स्ट्रगल की वर्ब है हैज़ फाउंड, दैट की वर्ब है सीम्ड। प्रोस्पेक्ट के लिए दैट नाम का रिलेटिव प्रोनाउन यूज हुआ है। ऑर्गेनाइजेशन की वर्ब है इस।
फ्यू मतलब ना के बराबर, अ फ्यू मतलब पॉजिटिवली कुछ, कुछ एक, और द फ्यू मतलब जितने भी हैं। क्वांटिटी एक ही है लेकिन आपका नज़रिया अलग अलग है। अगर आपको वो क्वांटिटी बहुत कम लगे तो आप बोल दो फ्यू, ना के बराबर। अगर वो आपको जो क्वांटिटी ठीक ठाक लगे तो आप बोल दो अ फ्यू। और आपको वो क्वांटिटी ऐसा किसी को पूछना हो, किसी को देना हो, है ना भाई, जो भी है ले ले, तो the few I have you can take it, जो भी मेरे पास है whatever is available you can take it. ये फिर मैं आपको कभी करवा दूंगा, वैसे एडजेक्टिव चैप्टर में हो चुका है ना, फ्यू, अ फ्यू या द फ्यू। फ्यू को नेगेटिवली रखें, अ फ्यू को पॉजिटिवली रखें, तो ना के बराबर टेकर्स इसको मिले हैं। कंसोलिडेट आप जान गए हो, यूनाइट करना। प्रॉस्पेक्ट मतलब लाइकलीहुड, संभावना किसी चीज़ की। प्रिस्क्राइब और प्रोस्क्राइब दो वर्ड्स हैं इंग्लिश में, दोनों एक दूसरे के सिनोनिम एंटोनिम्स हैं। प्रिस्क्राइब इसमें लगा हुआ है ई, प्रोस्क्राइब इसमें लगा हुआ है ओ। प्रिस्क्राइब का मतलब होता है किसी चीज़ का रिकमेंड करना। डॉक्टर ने बोला एक्सरसाइज करो, doctor have prescribed you exercise. Proscribe का मतलब होता है किसी चीज़ के लिए मना करना, बैन करना, प्रोहिबिट करना। डॉक्टर ने बोला शराब पीनी बंद कर दो, doctor have proscribed you alcohol. तो एक्सरसाइज को प्रिस्क्राइब करेगा, रेकमेंड करेगा, और शराब को प्रोस्क्राइब करेगा, बैन करेगा। समझ गए ना? तो एक दूसरे के एंटोनिम है, दोनों वर्ड्स एक जैसे ही दिखते हैं, ई और ओ का फर्क है। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, कह रहा टेरेन्स मतलब भूभाग है ना, देख लेना टेरेन। कह रहा rather than mobilising discontents with the Indian state by projecting its weaknesses and ensuring inclusion and welfare, the Maoist have privileged arm struggle, invited state repression and sought to use this to recruit adherents. अब बता रहा है इनकी गलती क्या है। इन कह रहा है रादर देन, रादर देन मतलब बजाय, है ना, और मोबिलाइज, मोबिलाइज का मतलब होता है किसी चीज़ को इस्तेमाल में लेने के लिए रेडी करना। आपको लगता है आपकी जान को खतरा है, आपने 20 लोगों को हायर किया है ना, 20 जो है गनमैन को, और अपने घर के बाहर मोबिलाइज कर दिया। मोबिलाइज करने का मतलब है make ready someone for use. अब वो इस्तेमाल के लिए तैयार है, जैसे ही आपको कोई मारने आएगा उसको वो पहले ही मार देंगे। मोबिलाइज करने का मतलब ये होता है ना किसी चीज़ को तैयार करना। कह रहे बजाय तैयार करने के अपने डिसकॉन्टेंट्स को, अपने डिफरेंसेस को, अपने डिसएग्रीमेंट्स को, अपने मतभेदों को, और किसके साथ, इंडियन स्टेट के साथ, भारत सरकार के साथ। कह रहे बजाय इनको इस्तेमाल में लेने के, और कैसे प्रोजेक्ट करके दिखा करके इसकी वीकनेस को, भारत सरकार की कमजोरियों को, और इंश्योर करवा के इंक्लूजन और वेलफेयर को। इंश्योर करना मतलब किसी चीज़ की गारंटी दिलवाना, गारंटी दिलवा करके कि हमें इंक्लूड किया जाए और हमारा कल्याण किया जाए। तो अपनी जो है डिसकंटेंट्स को सरकार को बताने की बजाय हुआ क्या, ये जो माइस्ट लोग हैं ना, इन्होंने प्रिविलेज किया है, इन्होंने प्रिफर किया है, इन्होंने चुनाव किया है आर्म्ड स्ट्रगल का, हथियार वाली लड़ाई का, और इन्होंने इनवाइट किया है स्टेट के रिप्रेशन को, स्टेट की नकेल को, रिप्रेशन मतलब कंट्रोल या नकेल। और ये सीख करते हैं, सॉर्ट किया है इन्होंने कि ये इस्तेमाल में लें इस चीज़ को रिक्रूट करने के लिए एडहेरेंट्स को, नौकरी पे रखने के लिए फॉलोअर्स को। तो ये Maoist ऐसे नहीं है कि इनको कोई कमी लगती है सरकार में तो सरकार के पास आके बात करें, सरकार की बुराई करें, है ना, सरकार को उसकी वीकनेस बताएं, सरकार को समझाएं कि हमारा कल्याण करो, हमारा वेलफेयर करो। ऐसे टाइप के लोग नहीं हैं ये, बात बात नहीं करते ये। इन्होंने प्रेफर करते हैं कि हम तो हथियार उठाएंगे अपने हाथ में, आर्म्ड स्ट्रगल करेंगे और हम इनवाइट करेंगे स्टेट के रिप्रेशन को। स्टेट वाले जो हैं, सरकार वाले जो हैं, वो अपनी जो है फोर्सेस लेकर के हमारे ऊपर चढ़ाई करे और फिर हम इसको यूज़ करेंगे, इस्तेमाल में लेंगे इस घटना को कि और ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे ज-, आकर के जुड़ें, हम उनको बताएं कि देखो कैसे भारत सरकार हमें दबाती है, हमें मारती है। तो खुद पहले हथियार उठाते हैं और फिर इसी चीज़ का बहाना लेकर के और बच्चों को अपने साथ मिलवाते हैं। समझ गए? Maoist की वर्ब है have privileged. प्रिविलेज का मतलब होता है प्रीफर करना, किसी चीज़ को चुनाव करना, है ना। इनवाइटेड वर्ब है इसकी दूसरी Maoist की, और तीसरी वर्ब है have sought. Have privilege, have invited और have sought. एक सब्जेक्ट तीन वर्ब्स भी ले सकता है, एंड से जुड़ी हुई है और कोमा से। और रिप्रेशन मतलब नकेल, कंट्रोल, रिस्ट्रेन, है ना, रिस्ट्रेन, रिस्ट्रेन। अडहेरेंट मतलब जो आपको अडहियर करे, जो सपोर्टर हो, जो एडवोकेट हो, जो आपकी वकालत करे, जो आपका फॉलोअर हो, समझ गए, अडहेरेंट। आगे बढ़े, मोबिलाइज आप देख चुके हो। डिसकॉन्टेंट मतलब डिसएग्रीमेंट। प्रोजेक्ट करने का मतलब होता है दिखाना, कम्युनिकेट करना या शो करना, है ना। जब आप किसी चीज़ को प्रोजेक्ट करते हो ना तो आप उसको एकदम क्लियरली सबके सामने रखने की कोशिश करते हो, सबको बताने की कोशिश करते हो। अच्छा, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट यहाँ डिस्कस कर लेते हैं, रादर देन और इंस्टेड ऑफ का। देखो इंग्लिश में रादर देन और इंस्टेड ऑफ दो वर्ड्स हैं। इंस्टेड ऑफ प्योरली एक प्रेपोजिशन है, रादर देन एक कंजंक्शन है, है ना। रादर देन के बाद में जनरली आप बेस फॉर्म देखेंगे वर्ब की, और इंस्टेड ऑफ के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म देखेंगे। मीनिंग दोनों का एक ही है, बजाय। मैं आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ। रादर देन या instead of exercising he decided to watch a movie. बजाय एक्सरसाइज करने के उसने डिसाइड किया कि एक मूवी देखेगा, रादर देन या इंस्टेड ऑफ। अब बाद में क्या आ रहा है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म। इसके हिसाब से आप यूज़ करें, यहाँ पे प्रीफर करें इंस्टेड ऑफ को, ठीक है। Instead of exercising he decided to watch a movie. और यहाँ देखो, rather than instead of stay at, stay at the set the actors move to a hotel. बजाय सेट पे रुकने के एक्टर्स जो है एक होटल में मूव कर गए, एक होटल में चले गए। अब यहाँ पे स्टे है, वर्ब की बेस फॉर्म है, तो आप प्रीफर करें यहाँ पे रादर देन को, ठीक है, रादर देन को। अब कंफ्यूजन क्या है, आप इंस्टेड ऑफ यहाँ देख रहे हो ना, यहाँ पे कभी-कभी आप रादर देन देख लोगे इसकी जगह, rather than, rather than exercising. अब क्या ये गलत है? देखो ये गलत नहीं है, लेकिन ये प्रीफर नहीं किया जाता। रादर देन के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म आजकल यूज़ हो रही है, इसको प्रेपोजिशन की तरह भी यूज़ किया जा रहा है, लेकिन स्टैंडर्ड इंग्लिश में ये कभी प्रेपोजिशन था नहीं। देन एक कंजंक्शन है, रादर एक एडवर्ब है, तो रादर देन एक कंजंक्शन फ्रेज है, समझ गए मेरी बात को, स्टैंडर्ड इंग्लिश के अंदर। लेकिन आजकल बोलने, चलने, लिखने में इसको इंस्टेड ऑफ की तरह यूज़ कर रहे हैं। तो इसको आप है ना सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाला कॉन्सेप्ट बना करके चलो, जहां आपको रादर देन के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म दिखे तो आप समझ जाओ कि मैं इसको इंप्रूव कर सकता हूं, इंस्टेड ऑफ लगा सकता हूं, या फिर एक्सरसाइजिंग को एक्सरसाइज बना सकता हूं, वर्ब की बेस फॉर्म में चेंज कर सकता हूं। वीक एरर है, लेकिन सेंटेंस इंप्रूवमेंट में यूज करना बहुत अच्छी एरर है। आगे बढ़ते हैं।
चलिए, कह रहा है such a strategy has led to some of India's poorest people, the tribals in Chhattisgarh and Jharkhand in particular, being caught up in endless violence and also caused severe losses to the Maoist as well as anti insurgent security forces. अब बता रहा है इन माओइस्ट की इस हरकत की वजह से हुआ क्या। कह रहा है ऐसी एक स्ट्रेटजी है ना वो लीड टू कर चुकी है, वो हमें ले जा चुकी है, और कहाँ तक, कुछ इंडिया के जो पूरेस्ट पीपल हैं, सबसे जो गरीब लोग हैं और जो ट्राइबल्स हैं, जो आदिवासी हैं, इन दोनों स्टेट्स में खासकर इन पर्टिकुलर इनके कॉट अप होने तक ले जा चुका है। कॉट अप करने का मतलब है फंस जाना, है ना, बीचों बीच, और कहाँ पे एंडलेस वायलेंस में, कभी ना ख़त्म होने वाली हिंसा में। और आल्सो साथ ही साथ इसने कोज किया है, इसने कारण बनी है ये स्ट्रेटजी बहुत बड़े लॉसेस की, मायूस लोगों को भी, नक्सलवादियों को भी, और साथ ही साथ एंटी इंसर्जेंट सिक्योरिटी फोर्सेस को भी, विद्रोह को दबाने वाली सिक्योरिटी फोर्सेस को भी। तो ये स्ट्रेटजी की वजह से यही हुआ है, गांव वाले, ट्राइबल्स, गरीब लोग, वो सारे के सारे वायलेंस के अंदर फंस गए हैं और दोनों तरफ से नुकसान होता है। कभी नक्सलवादियों को मारा जाता है, कभी नक्सलवादी हमारे जवानों को मारते हैं। समझ गए? स्ट्रेटजी की वर्ब है पहली हैज़ लेड टू, दूसरी वर्ब है कोज्ड। कोटअप करने का मतलब होता है फंस जाना, इंगेज हो जाना किसी चीज़ में बिना कंसेंट के। जैसे आपके घर में झगड़ा हुआ है ना, आपने तो किसी से किसी से किया नहीं, लेकिन दो फैमिली मेम्बर्स का झगड़ा हो गया आपस में, तो आप झगड़े के बीच में फंस गए हो आप, है ना, एक की साइड लूँ कि दूसरी की साइड लूँ, कैसे करूँ, किस मामले को कैसे सुलझाऊँ। तो ये गांव वाले भी ऐसे ही फंसे हुए हैं, इनका किसी से लेना देना नहीं है, बस दोनों तरफ से फायरिंग होती है, बीच में कोटअप हो जाते हैं। लीड टू अपने बाद में वर्ब के आईएनजी फॉर्म लेगा, इसीलिए लीड टू इन लोगों के बीइंग कोटअप लिखा है, लीड टू प्लस में जीरंट वर्ब की आईएनजी फॉर्म। आगे बढ़े, कह रहा this has followed the predictable path of most Maoist insurrections that retained armed struggle to achieve their aims. In the Philippines and Peru, for example, leaving behind death and violence rather than enabling genuine uplift of the poor. अब बता रहे हैं ये काम सिर्फ इंडिया में नहीं हुआ, ये काम दूसरे देशों में भी हुआ है, ऐसे नक्सलवादी आपको दूसरी जगह भी मिलेंगे। कह रहे ये जो स्ट्रेटेजी है इसी तरह की, इसने फॉलो किया है उसी प्रेडिक्टेबल पाथ को, उसी एक्सपेक्टेड रास्ते को जिसको सबके बारे जिसके बारे में सबको पता है, और जो है ज़्यादातर माओइस्ट इंसर्रेक्शंस का, ज़्यादातर नक्सलवादी मूवमेंट्स का। कह रहा है जो आज भी रिटेन कर चुकी हैं, जो आज भी रखती आई हैं आर्म्ड स्ट्रगल को कैसे अचीव करने के लिए अपने एम्स को। ऐसी माओइस्ट मूवमेंट आपको दूसरी कंट्रीज़ में भी मिलेंगी, प्रेडिक्टेबल पाथ है, बहुत लोगों, बहुत सारे देशों में इसी तरह के नक्सलवादी मिलते हैं। कह रहा है खास करके पेरी पेरू और फिलीपींस में फॉर एग्जाम्पल। कह रहा है और ये काम होता है लीव बिहाइंड करते हुए मौतों को, डेथ को और वायलेंस को, बजाय इनेबल करने के सही मायनों में जेन्युइन अपलिफ्ट को, इम्प्रूवमेंट को पुअर लोगों की, द पुअर की। तो यही काम जहाँ जहाँ होता है वहाँ पे यही होता आ रहा है कि डेथ और वायलेंस ही मिलती है लोगों को, वास्तव में किसी की भला होता नहीं है, आज तक हुआ नहीं तो इंडिया में भी कैसा हो जाएगा, इनसे नहीं होगा।
समझ गए? दिस की वर्ब है हैज़ फॉलोड, दैट की वर्ब है रिटेन्ड, है ना। माओइस्ट इंसरेक्शंस के लिए हमने दैट नाम के रिलेटिव प्रोनाउन को यूज़ किया है। प्रेडिक्टेबल मतलब एक्सपेक्टेड, जिसके बारे में सबको पता हो। अगेन रादर देन के बाद में इनेबलिंग की जगह इनेबल लिखा जाए या इंस्टेड ऑफ लिखा जाए, अगर आप इसको इम्प्रूव करना चाहो तो। अपलिफ्ट, अप मतलब ऊपर, लिफ्ट मतलब लाना, किसी को नीचे से उठा करके ऊपर लाओगे, अपलिफ्ट करोगे तो आप उसको इम्प्रूव कर रहे हो, उसके जीवन स्तर को सुधार रहे हो। अपलिफ्ट और अपलिफ्टमेंट दोनों एक ही बात है, मेंट भी इसके आगे लगा सकते हो, नाउन इसको बना करके रख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहे despite these the Maoist have not budged from their flawed understanding of the nature of the Indian state and democracy, unwilling to accept that the poor people whom they claim to represent seek greater engagement with the electoral and welfare system. अब बता रहा है ये माओइस्ट कितने आ, अंधे हैं, है ना, अपनी एस्पिरेशंस के सामने कितने, मतलब अपनी जो गलती नहीं देख पा रहे। कह रहा है बावजूद इन चीज़ों के, फिलीपींस पेरू का एग्जाम्पल देखने के बावजूद ये जो नक्सलवादी है बज फ्रॉम नहीं हुए हैं, बिल्कुल भी हटे नहीं हैं, टस से मस नहीं हुए हैं। बज फ्रॉम होना, टस से मस होना, टस से मस नहीं हुए हैं अपनी खराब अंडरस्टैंडिंग से, अपनी फ्लॉड समझ से, डिफेक्टेड अंडरस्टैंडिंग से। और किसकी, जो नेचर है हमारे इंडियन स्टेट का और डेमोक्रेसी का। हमारी डेमोक्रेसी के अंदर कभी भी हथियार उठाने वालों के लिए जगह नहीं है, इनको ये बात आज तक समझ में नहीं आई, है ना, बावजूद इस चीज़ के। और ये काम हुआ है ये अनविलिंग होते हुए कि एक्सेप्ट करेंगे। अनविलिंग का मतलब होता है तैयार ना होना। ये बिल्कुल भी तैयार नहीं है एक्सेप्ट करने को कि जो पुअर पीपल हैं, जो गरीब लोग हैं, जिनको ये क्लेम करते हैं कि वो रिप्रेजेंट करते हैं, जिनको ये दावा करते हैं कि हम जिनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जिनके हम प्रतिनिधि हैं, कह रहा है ऐसे पुअर पीपल सीख करते हैं, ढूंढते हैं, मांगते हैं और ज़्यादा इंगेजमेंट को, किसके साथ, एक तो इलेक्टोरल और एक वेलफेयर सिस्टम के साथ, एक तो हमारे चुनावी और दूसरा कल्याणकारी सिस्टम के साथ। पुअर लोग क्या चाहते हैं, वो चाहते हैं कि हमें रोज़गार मिले, इज्जत मिले, है ना, अगर पिछड़ी जातियों से तो हमें सम्मान मिले, बराबरी का दर्जा मिले, हमारे जो है नेताओं को इलेक्टोरल जो है रिप्रेजेंटेशन मिले, हमें सब्सिडियाँ मिले। तो कह रहा है ये ये माओइस्ट आज भी अपनी इस अंडरस्टैंडिंग को तैयार नहीं है छोड़ने को, टस से मस नहीं हो रहे, ये आज भी यही समझ नहीं पा रहे इस चीज़ को कि गरीब लोगों के जिनके ये रिप्रेजेंटेटिव बन रहे हैं उन गरीब लोगों को ऐसी चीज़ें चाहिए, ना कि उनको हथियार और गोलियां चाहिए। समझ गए? माओइस्ट की वर्ब है have not budged from, budge from, move from, टस से मस होना, बता दिया ना आपको मैंने। फ्लॉड का मतलब होता है डिफेक्टेड, जो गलत हो, जो सही ना हो, है ना, इनकरेक्ट। पुअर पीपल की वर्ब है सीख, दे की वर्ब है क्लेम, इंगेजमेंट मतलब बातचीत, इलेक्ट्रोल मतलब चुनावी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ पे। याद रखें अगर आप इस चीज़ को नहीं पढ़ पा रहे हो, ये सब मैं आपको बता रहा हूँ जो है ना, कौन सब्जेक्ट है, कौन किसकी वर्ब है, ये चीज़ें आपके दिमाग में अभी भी नहीं बैठ रही हैं, तो आपके बेसिक्स पे आपको काम करना है। पंद्रह से बीस दिन लगेंगे। होम पेज पे जाओ चैनल के, इस जो प्लेलिस्ट को चलाना शुरू कर दो, complete English grammar for all competitive exams. जिसने इसको देख लिया उसके बेसिक्स पूरे तैयार हैं, है ना। पंद्रह से बीस दिन में कोई भी तैयार कर सकता है, आज से ही काम शुरू कर दो, फ्री ऑफ कॉस्ट है।
कह रहा है the Maoist insurgency still has potency in South Bastar in Chhattisgarh, the Andhra Odisha border and in some districts in Jharkhand. कह रहा है जो माओइस्ट इंसर्जेंसी है इसमें आज भी पोटेंसी है, इसमें ताकत है, इफेक्टिवनेस है, एक तो इस रीजन में छत्तीसगढ़ के और इस बॉर्डर में और कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में झारखंड के, तो आज भी इसमें ताकत बची हुई है, यहाँ पे माओइस्ट आज भी डोमिनेंट है। इंसर्जेंसी की वो है हैज़ पोटेंसी मतलब ताकत, सिंपल सेंटेंस है। कह रहा है these states must focus on expensive welfare and infrastructure building even as security forces try to weaken the Maoist. अब बता रहा है इन स्टेट्स का इलाज क्या है, कह रहा है इन स्टेट्स को फोकस करना ही चाहिए, सारा ध्यान डालना ही चाहिए एक्सपेंसिव वेलफेयर और इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग पे। एक्सपेंसिव मतलब जिसका एक्सपेंस बहुत बड़ा हो, जो सबको अपने दायरे के अंदर ले, ऐसा कल्याणकारी स्टेट यहाँ पे हो, वेलफेयर हो और इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग हो, रोड बने, ब्रिज बने, हाईवे बने, स्कूल बने, हॉस्पिटल बने, कह रहा है ऐसा काम इनको करना चाहिए। इवन एज का मतलब होता है at the same time as, कह रहा है उसी वक्त जबकि सिक्योरिटी फोर्सेज ट्राई कर रही हैं वीकन करें, वो कमज़ोर बनाएं माओइस्ट की मूवमेंट को। तो यहाँ पे तो पुलिस वाले घूम रहे हैं ना, सिक्योरिटी फोर्सेज, सीआरपीएफ और ये सब जवान अपने, तो वो तो माओइस्ट लोगों को उखाड़ेंगे ही, है ना, मारेंगे ही। उसी वक्त इन स्टेट के लीडर्स को यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग भी कर देना चाहिए, वेलफेयर भी कर देना चाहिए, ताकि लोग जो हैं माओइस्ट से थोड़ा दूर हों, नक्सलवादियों से कटें। स्टेट्स की वो है मस्ट फोकस। एक्सपेंसिव मतलब जो अपने दायरे में लेने वाला हो, एक्सपेंशन करने वाला हो, इंक्लूड करने वाला हो, है ना, एक एडजेक्टिव है। इवन एज एक एडवर्बियल कंजंक्शन है, इसको बोलते हैं at the same time as, उसी वक्त जबकि दूसरे वक्त, उसी वक्त जबकि ऐसा हो रहा हो, है ना, इवन एज। फोर्सेस की वर्ब है ट्राई, वीकन यहाँ पे बेस फॉर्म है वर्ब की, वीकन मतलब कमजोर बनाना। कह रहा frequent skirmishes and attacks have not only affected the security forces but also left many tribal civilians caught in the cross fire. कह रहा बार बार की जो स्कर्मिश है, स्कर्मिश देख चुके हो ना, टसल, टग ऑफ वॉर, झड़प। कह रहा बार बार होने वाली जो झड़प और अटैक्स हैं उन्होंने ना केवल अफेक्ट किया है सिक्योरिटी फोर्सेस को, ना केवल प्रभावित किया है जवानों को, बल्कि लीव किया है, छोड़ चुकी हैं वो बहुत सारे ट्राइबल सिविलियंस को पकड़ा हुआ, जकड़ा हुआ, कॉट इस क्रॉस फायर में, आपसी जो है खींचतान में। क्रॉस फायर मतलब दोनों तरफ से गोलियां चल रही हैं ना, इंटरचेंज ऑफ फायरिंग। तो बार बार की फायरिंग में यही होता है, सिक्योरिटी फोर्सेस भी हमारी परेशान है और वहाँ के ट्राइबल सिविलियंस हैं वो बीच में मारे जाते हैं इन दोनों की लड़ाई में, सिक्योरिटी फोर्सेस और माओइस्ट लोगों की। अटैक्स और स्कर्मिश ये सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब प्लूरल है, हैव नॉट अफेक्टेड। दूसरी वर्ब है लेफ्ट, हैव नॉट अफेक्टेड और हैव लेफ्ट। सिविलियंस के लिए एडजेक्टिव आया कॉट, कॉट का मतलब होता है पकड़ा जाना, फंसा हुआ होना। क्रॉस फायर मतलब दो तरफ की गोलीबारी जिसके बीच में आप फंस जाओ, क्रॉस होती हुई फायर। कह रहा है a purely security driven approach fraught with human rights violation has only added to the alienation among the poor in these areas. अब बता रहा है कि इसकी वजह से नुकसान क्या हो रहा है, बार बार क्रॉस फायर होने से हो क्या रहा है। कह रहे पूरी तरह से सिक्योरिटी ड्रिवन जो अप्रोच है, सिक्योरिटी ड्रिवन मतलब लोगों की जान को बचाने वाली जो अप्रोच है, जिसमें बहुत सारे पुलिस वालों को, सीआरपीएफ वालों को मोबिलाइज किया जाता है। कह रहा है ऐसी अप्रोच जो फ्रॉड विद भी है, जो भरी हुई है ह्यूमन राइट की वायलेशन से। कह रहा है ऐसी अप्रोच ने ना महज ऐड टू किया है, इंक्रीज किया है इस एलिनेशन को, इस अलगाववाद को पुअर लोगों के बीच में इन दीज एरियाज, एरियाज के अंदर। जब पुलिस वालों को और आर्मी वालों को आप लोगों की सिक्योरिटी के लिए लगाओगे तो ह्यूमन राइट वायलेशन तो होगा ही होगा, है ना। बीच में किसी को परेशान होंगे, कोई आदमी जो है वहाँ के सिविलियंस जो है इससे दुखी होंगे इस अप्रोच से। कह रहा है ऐसी अप्रोच से ना आप वहाँ के लोगों को और एलिनेट कर रहे हो, वहाँ के लोग आपसे और कटते हैं जैसे जैसे आप पुलिस वालों को इन एरियाज़ में लगाते हो। तो ये दो टाइप है ना, डबल एस वर्ड है। नहीं लगाओगे तो ये Maoist मारेंगे और लगाओगे तो लोग आपसे नाराज़ होंगे। समझ गए। अप्रोच की वो है has only added to. Add to का मतलब होता है इंक्रीज करना, किसी चीज़ में इजाफा लाना। The new dress added to her beauty, नई ड्रेस ने ऐड टू कर दिया, इंक्रीज कर दिया उसकी ब्यूटी में। Rising fuel cost add to the rate of inflation, बढ़ती हुई ईंधन की कीमतों ने इजाफा कर दिया इन्फ्लेशन की रेट में, महंगाई की दर में, है ना। ऐड टू इजाफा करना, इंक्रीज करना। एलिनेशन आप देख चुके हो, किसी को एलियन बनाना, डिटैचमेंट करना, अपने को पराया कर देना, ऐसा ही लोग वहाँ के समझते हैं आजकल, हमें अपना पराया समझते हैं। चलिए ये फ्रॉड विद को देख लेना। फ्रॉड विद का मतलब होता है भरा हुआ होना, लेकिन किसी नेगेटिव चीज़ से। ऐसा नहीं है गुब्बारा जो है हवा से भरा हुआ है, ये बाल्टी जो पानी से भरी हुई है तो फ्रॉड विद है, उसके लिए आप फिल्ड विद को यूज़ करें। जब किसी नेगेटिव चीज़ से कोई चीज़ भरी हो तब फ्रॉड विद यूज़ हो, जैसे सवालों से भरी हो, डाउट से, रिस्क से, डेंजर से, अनसर्टेनिटी से, है ना, तब फ्रॉड विद नाम के इस फ्रेज को यूज़ किया जाता है नेगेटिव चीज़ों के लिए। चलिए, the Maoist must be compelled to give up their armed struggle and this can only happen if the tribal people and civil society activists promoting peace are also empowered. अब बता रहा है इसका सोल्यूशन क्या है। कह रहा है Maoist लोगों को कंपेल किया जाना चाहिए, फोर्स किया जाना चाहिए, must be compelled passive voice में, कि वो गिव अप करें, छोड़ दें अपनी आर्म्ड स्ट्रगल को, अपनी हथियारबंद लड़ाई को। और कह रहा है ये महज तभी हो पाएगा, कैन ओनली हैपन, अगर वहाँ के जो आदिवासी और सिविल सोसाइटी एक्टिविस्ट हैं जो प्रमोट करते हैं पीस को, जो शांति को प्रमोट करने वाले हैं, उनको भी एम्पावर किया जाए, उनको भी और ज़्यादा ताकत दी जाए। समझ गए ना। तो Maoist को आप एक तरफ से जोर लगाओ इनको, है ना, इनको गोली के दम पे चाहे इनकी आर्म स्ट्रगल को ख़त्म करो, लेकिन दूसरी तरफ से लोगों को एम्पावर करते जाओ। जो लोग पीस को चाहते हैं उनको ताकत दो, वो लोग अपने आप Maoist को आपके सामने सरेंडर करने पे मजबूर करेंगे। ये है सोल्यूशन। Maoist की वो है must be compelled, give up करना मतलब किसी को छोड़ देना, है ना, त्याग देना, सरेंडर करना। कंपेल मतलब फोर्स करना। दिस की वर्ब है हैपन, कैन हैपन, कैन कर देना है ना, इसकी verb can only happen. Tribal people civil society activist की वर्ब है are also empowered passive voice में।
कह रहा the Indian government should not be satisfied with the mere weakening of the Maoist insurgency and reduce commitments made for the developmental needs of some districts of concern in states such as Jharkhand as its chief minister has alleged. अब बता रहा है सरकार के लिए क्या नसीहत है। ये तो ठीक है, करना ही चाहिए, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए क्या नसीहत है? कह रहे जो सरकार है ना इंडियन गवर्नमेंट, उसको नहीं होना चाहिए सेटिस्फाइड, उसको संतोष नहीं होना चाहिए। और किस चीज़ से भाई? खाली खाली वीक हो जाने से माओइस्ट की इंसर्जेंसी की, नक्सलवाद की मूवमेंट के, तो इसके कमज़ोर हो जाने से सरकार को संतोष नहीं करना चाहिए। और इसी सरकार को मस्ट रिड्यूस या शुड रिड्यूस, रिड्यूस करना चाहिए उन कमिटमेंट्स को जो मेड किए जाते हैं डेवलपमेंटल नीड के लिए सम डिस्ट्रिक्ट ऑफ कंसर्न, कुछ डिस्ट्रिक्ट जो कंसर्न के हैं, चिंता के हैं इन स्टेट्स में, जैसे कि झारखंड। तो बड़े-बड़े वादे मत करो, रिड्यूस करो कमिटमेंट्स को, है ना। बहुत बड़ी-बड़ी बातें मत बोलो जो नहीं कर सकते, उतना ही बोलो जो कर सकते हो और करके दिखाओ। तो ऐसा सरकार को करना चाहिए, रिड्यूस करना चाहिए कमिटमेंट्स को, जैसा कि इसके चीफ मिनिस्टर ने, झारखंड के सीएम ने भी अलज किया है, ऐसा आरोप लगाया है। तो आप बड़ी बात करोगे, बाद में काम नहीं करोगे तो लोग आपसे खफा होंगे। आप तो सीधी बात करो, जो कर सकते हो वो करके दिखा दो, ताकि लोग आपसे कम से कम नाराज़ ना हो। जो करना चाहते हो वो कर दो। गवर्नमेंट की वर्ब है शुड नॉट बी, है ना। दूसरी वर्ब है रिड्यूस, शुड नॉट जो है रिड्यूस, शुड रिड्यूस। चलिए, कमिटमेंट के लिए एडजेक्टिव आया मेड, वो वाले कमिटमेंट जिनको मेड किया गया है। चीफ मिनिस्टर की वर्ब है हैज अलेज्ड, अलेज्ड का मतलब होता है आरोप लगाना। कुछ वर्ब्स हमारे पास इंग्लिश में जिनकी वी थ्री के बाद में बाय नहीं आता है पैसिव के अंदर, जैसे सरप्राइज है, अमेज है, सेटिस्फाइड है, नोन है, प्लीज है, लाफ है, अलार्म है। आई वॉज सरप्राइज या अमेज्ड बाय योर सक्सेस, मैं सरप्राइज था, अमेज था आपकी सक्सेस के द्वारा, आपकी कामयाबी से बड़ा ही हैरान था। तो सरप्राइज अमेज के बाद में बाय ना लगाएं, पैसिव जैसा दिख रहा होगा आपको, लेकिन यहाँ पे आप एट प्रेपोजिशन को प्रीफर करते हैं सरप्राइज अमेज के बाद। We are not satisfied by your services, हम संतोषित नहीं है, सेटिस्फाइड नहीं है, संतुष्ट नहीं है आपकी सर्विसेज से। तो सेटिस्फाइड विद, बाय नहीं यहाँ पे आता है इसकी जगह पे विद। तो ये खास वर्ब्स हैं, इनके प्रेपोजिशन फिक्स हैं। सरप्राइज अमेज के बाद में एट, सेटिस्फाइड के बाद में विद, नॉन के बाद में, नॉन के बाद में to. Everyone in this locality is known to me, known by me नहीं, नॉन टू मी। हर आदमी इस लोकेलिटी में मेरा जानकार है, is known to me. People are not pleased by the developmental scheme, लोग प्लीज्ड नहीं है, खुश नहीं है डेवलपमेंटल स्कीम से, तो प्लीज्ड विद। पाँच छः ही है ना, दो तो ये हो गई ऊपर वाली एट लेंगी, सेटिस्फाइड विद लेगा, नॉन टू लेगा, प्लीज विद लेगा, लाफ और अलार्म दोनों ही ऐड लेंगे। अलार्म का मतलब होता है चिंतित, किसी चीज़ के ऊपर चौकन्ना या चिंतित। तो वहाँ पे भी ऐसा ही हुआ है, इस केस में भी सेटिस्फाइड के बाद में बाय नहीं बल्कि विद को लगाया गया। याद रखें इन आठ वर्ब्स को ऐसे ही काम करती हैं।
कह रहा the union government and states must continue to learn from successes such as the expansion of welfare and rights paradigm in limiting the movement and failures that have led to the continuing spiral of violence in select districts. अब दोनों सरकारों के लिए बता रहा है, इंडियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट। कह रहा है दोनों ही सरकारों को, सेंटर और स्टेट की गवर्नमेंट्स को कंटिन्यू करना चाहिए लर्न करना, सीखना अपनी सक्सेसेस से, अपनी कामयाबियों से, जैसे कि एक्सपांशन किया इन्होंने वेलफेयर का, कल्याणकारी स्कीमों का, और राइट पैराडाइम्स का। देखिए राइट्स मतलब ह्यूमन राइट्स, पैराडाइम मतलब मिसाल, ह्यूमन राइट्स की अच्छी मिसालें जो है लिमिट करने में इस मूवमेंट को और फेलियर से। तो इनको तीन चीज़ों से सीखना है, है ना। पहला तो सक्सेस से, जो एक्सपांशन में आई है वेलफेयर की, लोगों को और ज़्यादा वेलफेयर स्कीमें दी हैं, और राइट्स के पैराडाइम बनाए हैं, ह्यूमन राइट्स की अच्छी अच्छी मिसालें हैं जो लिमिट करती हैं इस मूवमेंट को। और अपनी नाकामयाबियों से भी सीखना है। अब देखो कौन सी नाकामयाबी जो लीड टू कर गई हैं लगातार बनी हुई स्पाइरल की तरफ, लगातार बनती हुई इस कंटिन्यूअस एक्सेलरेटिंग स्टेट की तरफ। स्पाइरल का मतलब होता है चीज़ों का छोटे से बड़ा बन जाना, है ना। शुरू हुआ था बिल्कुल छोटे से तिनके से और बन गया पहाड़। तो जो लगातार बनता हुआ जो स्पाइरल ऑफ वायलेंस है, जो चक्कर है लगातार घूमता हुआ वायलेंस का इन डिस्ट्रिक्ट्स में, इन जिलों में, तो ऐसा सरकार को करना है, इन सब चीज़ों से सीखना है ताकि आगे आने वाले टाइम में इस मूवमेंट को ख़त्म किया जा सके। बहुत ही सिंपल आर्टिकल था मेरे ख्याल से, अगर नहीं सिंपल था तो अब आपको लगने लगेगा। कहानी की तरह हमने इसको कवर कर लिया है, हर एस्पेक्ट को साथ में कवर करते हुए। स्टेट्स और यूनियन गवर्नमेंट की वर्ब है मस्ट कंटिन्यू, दैट की वर्ब है हैव लेड टू, दैट एक रिलेटिव प्रोनाउन है, फेलियर्स के लिए आया है, इसलिए हैव नाम की प्लूरल वर्ब को यूज़ किया गया है। पैराडाइम मतलब मिसाल, परफेक्ट एग्जाम्पल, पैरागोन, एपिटमी, है ना। स्पाइरल मतलब आगे बढ़ता हुआ चक्कर, अपने साइज को बड़ा करता हुआ कोई एक साइकिल। चलिए फटाफट से बढ़ेंगे अपने क्विज की तरफ। अब जो आपने सीखा है you will apply that knowledge on this quiz. पांच क्वेश्चन हैं आपके सामने, टैकल, कोप विद सब बता चुका हूँ मैं आपको, है ना। अलार्म के बाद में क्या लगाओगे, अच्छा यहाँ पे क्या यूज़ किया जाए, इंस्टेड ऑफ यूज़ किया जाए या रादर देन यूज़ किया जाए। सिलेक्ट सेलेक्टेड में क्या फ़र्क है, ये फर्स्ट वाले में आपको डालना है, और यहाँ पे भी क्या डाला जाए ये आपको अपने विवेक से बताना पड़ेगा। इतना कर लोगे ना तो थर्ड नंबर वाला अपने आप हो जाएगा। सेकंड नंबर वाले को जैसे ही आप जो है चूज़ करोगे, थर्ड वाला भी आपको पता लग जाएगा क्या डालना है। क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे आपको फर्स्ट कमेंट में इसी वीडियो के नीचे। मेरे आंसर से अपना आंसर जरूर मैच करना और मुझे बताना आउट ऑफ फाइव आपको कितने मार्क्स मिले। आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ डिस्क्रिप्टिव का एक, Maoist मूवमेंट को ख़त्म करने के लिए अगर टू पॉइंट सोल्यूशन आपसे मांगा जाए, एक या दो लाइनों में कैसे बताओगे कैसे इस मूवमेंट को अगर आप पीएम होते तो टैकल करते, है ना। क्या लगता है आपको क्या करना चाहिए, ज़रूर से लिखना, कमेंट सेक्शन में लिखोगे तो लिखने की आदत बनेगी। एक लाइक और एक शेयर देना। कल मुलाकात होगी फिर से सेशन में। Until then signing out.